ओम शांति। दोस्तों, किसी ने बहुत सुंदर कहा है कि जब मन हमारा कमज़ोर होता है तो परिस्थिति हमारे लिए समस्या का रूप ले लेती है। जब मन हमारा स्थिर होता है तो वही परिस्थिति हमारे लिए एक चुनौती का रूप ले लेती है। और जब मन हमारा सशक्त होता है, पावरफुल होता है, तो वही परिस्थिति हमारे लिए एक अवसर का रूप ले लेती है। पिछले एक वर्ष से भी अधिक हम सब देख रहे हैं कि corona वैश्विक महामारी ने भारत पर ही नहीं संपूर्ण विश्व पर एक बहुत गहरा प्रहार किया है। हमारा शरीर और हमारा मन बहुत बहुत तेज़ी से इससे प्रभावित हुआ है। दोस्तों, इस पर विजय प्राप्त करने का कोई और तरीका नहीं है। इस पर विजय प्राप्त करने का केवल एक तरीका है, जो प्रॉपर रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं उनका हम प्रॉपर तरीके से यूज़ करें। पिछले एक वर्ष से हमने देखा कि प्रॉपर मास्किंग के द्वारा, social डिस्टेंसिंग के द्वारा और बार-बार सैनिटाइजेशन का उपयोग करने के द्वारा हमने काफ़ी हद तक corona वैश्विक महामारी पर कंट्रोल पाया। विजय नहीं प्राप्त की, लेकिन कंट्रोल पाया। और हम सभी लोग बहुत आशा के दीपक जलाकर vaccine का इंतज़ार कर रहे थे। दोस्तों, अब जब संपूर्ण विश्व पर दूसरी लहर corona वैश्विक महामारी की छाई हुई है तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ज़रूरी हो जाता है कि जो रिसोर्सेज हमारे पास प्रॉपरली अवेलेबल हैं, पुराने तरीकों को भी हम यूज़ करते रहें और जो vaccine हमारे पास आया है उसको भी साइंटिफिकली समझकर जो हमारे मन में कई बारी चिंताएं हैं, कुछ मिथ्स हैं, कुछ डाउट्स हैं, कुछ भय है कि हम नहीं लगवाना चाहते, उनको भी हम क्लैरिफाई कर कर जो ये साधन है उसको हम यूज़ करें। तो आज मैं कुछ ऐसे मिथ्स लेकर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा और उनके सत्य भी आपके सामने उजागर करूंगा, ताकि आपके मन में वो जो vaccine के प्रति भय है, चिंताएं हैं, वो निकल जाएं। और भारत सरकार ने और जो हमारे साइंटिस्ट ने दिन और रात लगाकर इतनी मेहनत कर कर ऐसे दो वंडरफुल vaccine हमारे देशवासियों को दिए हैं, उनका हम प्रॉपर तरीके से उपयोग करें ताकि इस बीमारी पर हम सब मिलकर संपूर्ण रूप से विजय प्राप्त कर सकें। दोस्तों, सबसे पहला जो प्रश्न उठता है तो लोग पूछते हैं कि कितने प्रकार के vaccine हमारे देश में अवेलेबल हैं। आज ये सर्वज्ञात है कि हमारे देश में साइंटिस्ट ने दो प्रकार के vaccine बनाए हैं और वो दो प्रकार के vaccine में एक है कोविशील्ड और दूसरा है कोवैक्सीन। ये दोनों vaccine जो हैं अलग-अलग तरीके से काम करते हैं, लेकिन दोनों का कार्य एक ही है। दोनों vaccine जो हैं हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को, जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको ट्रेन करते हैं, उसको बूस्ट करते हैं ताकि वो वायरस के अगेंस्ट प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज़ को बना सके, ताकि कभी भी वायरस अगर हमको इन्फेक्ट करने की कोशिश करता है तो हमारे अंदर जो व्याप्त एंटीबॉडीज़ ऑलरेडी हैं वो उस वायरस को हमारे ऊपर या तो असर ना करने दे या अगर उसका असर हो भी तो वो बहुत कम हो जाए। और आप में से बहुत लोग हमको लिखते भी हैं, कभी-कभी आप व्हाट्सएप पर देखते भी हैं कि कौन सा vaccine बेटर है।
क्या vaccine हम लगवाएं? तो आज इसका कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है। साइंस ने क्लियरली दिखाया है कि दोनों vaccine अपने तरीके इस्तेमाल करते हुए बहुत अच्छी इम्यूनिटी हमारे शरीर को देते हैं। तो अगर हमारे पास कोविशील्ड का एक्सेस है, हम उसको भी लगवा सकते हैं, और यदि हमारे पास सहज रूप से कोवैक्सीन का एक्सेस है, उसको भी हम लोग उपयोग कर सकते हैं। Both vaccines are good and efficacious, वो दोनों अच्छे हैं और उनकी एफिकेसी भी काफ़ी अच्छी बताई गई है। केवल तरीका उनका काम करने का थोड़ा सा अलग है। और कई बारी लोग दूसरा मिथ हमारे सामने लाकर प्रस्तुत करते हैं कि अगर मैं ये vaccine लगवाऊं तो क्या ऐसा तो नहीं कि मुझे भी covid हो जाएगा, या बीमारी जो मुझे अभी तक नहीं हुई है, मैं बचा हुआ हूँ, इस vaccine को लगवाने के बाद वो मुझे हो जाएगी? इसका उत्तर है बिल्कुल नहीं। आप बिल्कुल मत डरिए। यदि आपको बीमारी नहीं हुई है तो vaccine लगाने के बाद आपको बीमारी होने के चांसेस जो हैं वो सिग्निफिकेंटली कम हो जाते हैं। vaccine के अंदर या तो डेड वायरस होता है जिसके द्वारा आपको बॉडी आपकी केवल इम्यून सिस्टम को ट्रेन करती है और एंटीबॉडीज़ ज़्यादा बनती हैं, लेकिन आपके शरीर पर covid का प्रभाव होना या covid बीमारी से आपको सफ़र करना, इसके कोई भी लक्षण आपको बिल्कुल नहीं होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने मन से ये भय निकाल दें कि यदि मेरे को vaccine लगती है तो मुझे भी covid की बीमारी कहीं हो ना जाए। और यदि मुझे covid 19 हो चुका है, मैं काफ़ी बीमारी के ऊपर प्रॉपर तरीके से विजय प्राप्त कर कर आया हूँ, तो क्या फिर भी मुझे vaccine की ज़रूरत है? इसका उत्तर है हाँ। अगर मुझे बीमारी हुई है तो covid बीमारी से जो लोग सफ़र कर चुके हैं उनके अंदर एंटीबॉडीज़ बनती हैं, लेकिन कितनी एंटीबॉडीज़ बनती हैं और कितने समय तक रहती हैं इसका कोई डेफिनेटिव एविडेंस नहीं है। कई लोगों के अंदर देखा गया कि एंटीबॉडीज़ बहुत ही कम मात्रा में या ना के बराबर बनती हैं और कई लोगों में प्रॉपर बनती हैं, लेकिन अक्सर ये जो एंटीबॉडीज़ बनती भी हैं ये लंबे समय तक नहीं रहती हैं। इसलिए स्ट्रांगली रिकमेंडेड होता है कि जो लोग covid से रिकवर होकर आ रहे हैं वो भी इस vaccine को ज़रूर लगवाएं। लेकिन यदि आपकी इस बीमारी में जूझते हुए आपको प्लाज्मा मिला है या मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ मिली हैं, तो ये एडवाइजरी इशू की गई है कि यदि ऐसा है तो आप covid Vaccine को कुछ समय के लिए डिले करें, जैसे करीब 70 से 90 दिन तक आप इसको डिले कर सकते हैं। और फिर एक प्रश्न हम सबके मन में उठता है कि अगर मैं vaccine लगवाता हूं तो मुझे साइड इफ़ेक्ट होंगे और साइड इफ़ेक्ट मुझे बहुत नुकसान करेंगे। भाई देखिए, जब कोई भी एक्सटर्नल चीज़ आपके शरीर में जाती है और आपके इम्यूनिटी सिस्टम को वो ट्रेन करती है तो आपका इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट होता है, और इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करके कभी-कभी हमारे शरीर में हल्का सा बुखार लाता है, थोड़ी सी कमज़ोरी ला सकता है, या कभी-कभी हमको थोड़ा सा मलेज लगता है, वीकनेस लगता है। इससे बिल्कुल भी घबराए ना। मैंने भी vaccine लगवाई है, हमारे परिवार ने भी vaccine लगवाई है, सभी हज़ारों लोगों ने, लाखों लोगों ने vaccine लगवाई है। ऐसी कोई मेजर चिंता वाली बात नहीं है। हल्का फुल्का बुखार है, थोड़ा सा लोकल साइट पर दर्द है, ये चीज़ें हो सकती हैं और समय के साथ कुछ दिनों के बाद ये बीमारी जो है या ये लक्षण जो हैं ये कम्प्लीटली समाप्त हो जाते हैं और आपकी बॉडी इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करना आरंभ करती है। और कई लोग पूछते हैं कि भाई अगर मैं vaccine लगवा लूँ तो आज मैंने vaccine लगवाई तो क्या मैं covid से बिल्कुल इम्यून हो जाता हूँ? तो इसको आज मैं बहुत सहज रूप से आपको समझाना चाहूँगा। यदि हम vaccine लगवाते हैं तो पहली डोज के बाद हमारे बॉडी को कुछ समय लगता है इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करने में। ऐसा नहीं कि हमने आज vaccine लगवाई और कल हमारी बॉडी पूरी तरीके से इम्यून हो जाएगी, ऐसा नहीं। ग्रेजुअली हमारी बॉडी इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करती है और जब ये इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करती है तो हमारा प्रोटेक्शन लेवल धीरे धीरे बढ़ता रहता है। लेकिन जब दूसरी डोज हमको लगती है तो दूसरी डोज के एक या दो हफ्ते बाद ही हमारी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स बहुत पावरफुल हो जाता है। और देखा गया है कि 70 टू 80 परसेंट जो साइंटिफिक स्टडीज़ हैं, हमारा शरीर 70 टू 80 परसेंट प्रोटेक्शन हमको कन्फर करता है। तो ये जो टाइम पीरियड बीच का है, इसके बीच में हम सबको बहुत सावधान होता है और दूसरी डोज के बाद भी हमको सावधानी बरतनी है, क्योंकि ये प्रोटेक्शन 100 परसेंट नहीं जाता, लेकिन ये एक सिग्निफिकेंट मात्रा तक जाता है। तो इसलिए अगर हम vaccine लेते हैं तो उसके बाद भी covid हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन ये साइंस बताती है कि यदि आपने vaccine ली है और इम्यून रिस्पॉन्स प्रॉपर आया है तो covid होगा भी तो हल्के फुल्के सिम्टम्स के साथ निकल जाएगा और ज़्यादातर लोगों में सिवियर इन्फेक्शन या डेडली इन्फेक्शन उनके बॉडी पर मैनिफेस्ट नहीं करेगा। तो इसलिए आप घबराएं ना। कई बारी लोग डिस्करेज हो जाते हैं कि उसने covid की vaccine ली उसके बाद भी उसको covid हो गया। ऐसा होता है, लेकिन हमको इसकी चिंता नहीं करनी है। Vaccine ही एकमात्र तरीका है मास्क और सैनिटाइजेशन के सिवाय कि हम इस covid को ईजी तरीके से, सहज तरीके से हरा सकते हैं। पर अगर हम vaccine लगवा लेते हैं तो क्या हमको मास्क की ज़रूरत नहीं है? अक्सर मैं कई बार लोगों को देखता हूँ कि भाई मुझे तो दोनों डोज लग गई हैं, अब मुझे मास्क भी नहीं पहनना है, social डिस्टेंसिंग से मुझे कोई मतलब नहीं है। ऐसा नहीं करिए, क्योंकि मास्क एक सिंगल मोस्ट पावरफुल टूल है। जब हम मास्क पहनते हैं तो ऑलमोस्ट 90 टू 95 परसेंट तरीके से हम covid के इन्फेक्शन को हमारी बॉडी में एंटर होने से रोक देते हैं। तो यदि आपने vaccine लगवाई भी है तो मास्क ज़रूर पहने। हम जब भी social गैदरिंग्स में जाते हैं, अपने वर्क प्लेस पर जाते हैं, तो मास्क हमको भी प्रोटेक्ट करता है और दूसरे लोगों को भी प्रोटेक्ट करता है। तो मास्क पहनना बहुत बहुत ज़रूरी है। Vaccine के बाद भी हमको मास्क का प्रॉपर उपयोग करना है। क्या ये प्रेग्नेंट फीमेल्स को दी जा सकती है? अभी तक ऐसा कोई भी लक्षण नहीं है, कोई भी एविडेंस हमारे पास नहीं है कि इस vaccine का प्रेग्नेंट फीमेल्स पर कोई गहरा असर है या नुकसान है, इसलिए इसको प्रेगनेंसी में भी अभी तक सेफ।
माना गया है। कई लोग हमसे प्रश्न पूछते हैं कि अगर हम ये vaccine लगाते हैं तो भाई इसके अंदर कोई जेनेटिक स्ट्रक्चर है या कोई डीएनए है तो ये हमारे डीएनए को ऑल्टर कर देगा, जो हमारा जीन है उसको ऑल्टर कर देगा। ऐसे ऐसे प्रश्न भी हमारे पास आते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये vaccine जो है या तो वायरल वेक्टर बेस्ड vaccine है या आरएनए बेस्ड vaccine है। ये हमारे सेल्स के न्यूक्लियस में एंटर नहीं करती है, इसलिए आप निश्चिंत रहें, ये हमारे डीएनए स्ट्रक्चर को बिल्कुल भी ऑल्टर नहीं कर सकती है, कोई भी उसके ऊपर प्रभाव नहीं डाल सकती। तो ऐसी भ्रांतियां, ऐसे फॉरवर्डेड मैसेजेस पर आप बिल्कुल भी ध्यान ना दें। क्या सभी ब्लड ग्रुप वाले इसको लगवा सकते हैं? जी हाँ, सभी ब्लड ग्रुप वाले इस vaccine को लगवा सकते हैं। और कई बारी कुछ लोग कुछ बीमारी से ग्रसित हैं, कईयों को हाइपरटेंशन है, कईयों को डायबिटीज़ है और कई लोग ब्लड थिनर्स पर होते हैं। तो क्या ऐसे लोग vaccine का उपयोग कर सकते हैं? तो आज मैं इसके बारे में भी आपको जानकारी देना चाहूँगा। जो लोग डायबिटिक हैं, हाइपरटेंसिव हैं, आप सहज रूप से इस vaccine का उपयोग कर सकते हैं। आप अपने डॉक्टर से क्लियरेंस ले लीजिए, उसके लिए गाइडलाइंस हैं प्रॉपर तरीके से, और vaccine को आप ज़रूर लगवाइए। ये आपके शरीर में प्रॉपरली इम्यूनिटी देगा और आपको प्रोटेक्शन भी देगा। लेकिन जो लोग ब्लड थिनर्स पर हैं, तो ब्लड थिनर्स दो प्रकार के आते हैं। एक तो एंटी प्लेटलेट्स होते हैं, जैसे कि इकोस्प्रिन की गोली है, क्लोपिडोग्रिल की गोली है, जो लोग एंजियोप्लास्टी के बाद या आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज के बाद ऐसी गोलियों का उपयोग करते हैं। और दूसरे जो ब्लड थिनर्स आते हैं वो एंटीकोगुलेंट्स के नाम से आते हैं, जिसके अंदर अलग-अलग एंटीकोगुलेंट्स हम लोग उपयोग करते हैं। तो जब लोग ब्लड थिनर ले रहे हैं, एंटी प्लेटलेट्स ले रहे हैं, उनको बिल्कुल इनको बंद करने की आवश्यकता नहीं है। आप इजी होकर आराम से vaccine लगवा सकते हैं। लेकिन जो लोग एंटीकोगुलेंट्स ले रहे हैं, ये रिकमेंडेशन है कि आप 3 से 4 दिन कम से कम एंटीकोगुलेंट्स को बंद कर दें। ये आपकी सेफ्टी के लिए बहुत आवश्यक है ताकि ब्लीडिंग का रिस्क सिग्निफिकेंटली कम हो जाए। तो दोस्तों, मैं आप सब लोगों को केवल यही कहना चाहूँगा कि इस बीमारी पर जीतने के लिए हमारे पास कुछ ही टूल्स अवेलेबल हैं। इसमें भय और चिंता का कोई भी रोल नहीं है। हमको अपनी सूझबूझ से काम लेना होगा, क्योंकि जब परिस्थिति विकराल है और परिस्थिति को हम चेंज नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके लिए बहुत आवश्यक है कि हम अपने मन की स्थिति को शक्तिशाली बनाएं। हम प्रॉपरली अपने दिमाग से, सूझबूझ से काम लेकर जो टूल्स हमारे पास अवेलेबल हैं उनको उपयोग करें। तो मास्क का आप प्रॉपरली उपयोग करें। आज सैनिटाइजेशन भी घर के अंदर हाथ को अपने जहाँ पर भी हम जाते हैं, कहीं हम लोग किसी चीज़ को सरफेस को छू लेते हैं, तो सैनिटाइजेशन का उपयोग भी बार-बार करें। social डिस्टेंसिंग ज़रूर रखें, जिसको कहा गया है कि 2 गज जरूर दूरी और मास्क है ज़रूरी। ये कहावत बहुत बहुत अनिवार्य और उचित है। और दोस्तों, परमात्मा ने कितना सुंदर हमारे को ब्लेसिंग्स दी हैं कि हमारे पास आज vaccine भी हमारे देश में साइंटिस्ट की मेहनत से केवल एक ही वर्ष से के अंदर अवेलेबल है, बल्कि उससे भी कम समय में हमको अवेलेबल कराई गई है। तो इसके लिए अपने मन में भय, चिंता और अनेक अनेक प्रश्नों को ना आने दें, क्योंकि ये vaccine हमारे प्रोटेक्शन के लिए है। अगर हम सब देशवासी मिलकर सहज रूप से सरकार का सहयोग देकर, सब एक दूसरे को सहयोग देकर प्रेरित करते हैं, तो इस बीमारी पर विजय प्राप्त करना हमारे लिए सहज होगा। और आखिरी में मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि ये सब टूल्स को भी आप उपयोग करें, लेकिन मन को भी सकारात्मक रखें, पॉजिटिव चिंतन को ना छोड़ें। भय, चिंता ये हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को कम करता है, लेकिन जब हम सकारात्मक चिंतन करते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग करते हैं, तो ये हमारे बॉडी की इम्यूनिटी को और इम्यून सिस्टम को पावरफुल तरीके से बूस्ट करता है और बूस्टिंग के कारण हमारी इम्यून रिस्पॉन्स बहुत पावरफुल तरीके से जनरेट होता है। तो आइए हम सब प्रण लें, इन साधनों का उचित तरीके से उपयोग करें और मिलकर न केवल अपने भारतवर्ष को लेकिन संपूर्ण विश्व को इस corona वैश्विक महामारी से छुटकारा दिलाएं। ओम शांति।